जय हिंद। आईएनएस विक्रांत जो भारत का पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर है, इसके बारे में टोटल स्पेसिफिकेशन, इसमें कैसे कैसे ये काम करता है एयरक्राफ्ट कैरियर, इसके बारे में समझते हैं। देखिए, भारत जब आज़ाद हुआ था तो हमारे पास नेवी बहुत कमज़ोर थी और तटरेखा बहुत बड़ी थी, इसलिए भारत को एयरक्राफ्ट कैरियर की ज़रूरत थी जिसके ऊपर से हम हवाई जहाज़ों को उतार सके, क्योंकि फाइटर एयरक्राफ्ट छोटे होते हैं, वो ज़्यादा दूर नहीं जा सकते हैं, क्योंकि उनका फ्यूल टैंक भी छोटा होता है। बड़े बनाएँगे तो फिर जहाज़ पकड़ा जाएगा, मार के गिरा दिया जाएगा, तो छोटे दूर तक ही वो जा सकते हैं, इसलिए हमें एयरक्राफ्ट कैरियर की ज़रूरत पड़ी। जो द्वितीय विश्व युद्ध में सबसे ज़्यादा यूज़ हुए तो ब्रिटेन का एक जहाज़ बन रहा था एच एम एस हरकुलियस, ये अपने काम नहीं आ सका क्योंकि ये बनते बनते कि द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो गया। तो भारत ने इसे उन्नीस में खरीद लिया और 1961 में अपने हिसाब से इसे मॉडिफाई करके अपने करियर में शामिल कर लिया और ये उन्नीस सौ तक भारतीय सेना में रहा ये एयरक्राफ्ट कैरियर। हमने उसको नाम दिया आईएनएस विक्रांत। तो विक्रांत जो है हमारे साथ कई यादें जोड़ा है 1971 की लड़ाई में। 1971 की लड़ाई में बांग्लादेश का नक्शा पलट के रख दिया, यही विक्रांत इसको डुबाने के लिए आया था। पाकिस्तान का पीएनएस गाजी जो खुद डूब के चला गया और 1971 की ये वीडियो को, ये पिक्चर को कोई भूल नहीं सकता। हालाँकि अब हम समझते हैं विक्रांत के बारे में। विक्रांत जब रिटायर हुआ तो इसे तोड़ दिया गया, हालाँकि ये नहीं तोड़ना चाहिए था, इसे एक म्यूजियम बना देना चाहिए क्योंकि इसने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए थे, इसे करना गलत था। हालाँकि इसे डिमोलिश कर दिया गया यहाँ पर और इसके लोहे को, मतलब बहुत ज्यादा इसमें लोहा निकलता है, इस लोहे को बजाज कंपनी ने खरीद लिया था और उसने एक मोटरसाइकिल बनाया था विक्रांत। आप देखे होंगे उसका इस तरह से लोगो रहता है। हालाँकि एक तरह से अच्छा ही काम किया, उसने कहा कि इसमें देश का लोहा लगा हुआ है विक्रांत जहाज़ का। विक्रांत के डिमोलिश के बाद हमारे पास एक और था विराट, उसको भी हम लोगों ने रिटायर कर दिया। विक्रांत और विराट के रिटायर होने के बाद भारतीय नौसेना ने यूक्रेन से, जो पहले यूएसएसआर का था, आईएनएस विक्रमादित्य को खरीदा। ये क्यू क्लास का एक एयरक्राफ्ट कैरियर था, इसको हम लोग ने मॉडिफाई किया और इसे रखा। तो भारत जैसे इतने बड़े तटरेखा वाला और भारत के दोनों तरफ़ दुश्मन है। अब यहाँ पे चाइना ने ग्वादर पोर्ट बना लिया, इसलिए उसका यहाँ से कनेक्टिविटी भी ईजी है और चाइना इस साइड से भी, तो हमें दो एयरक्राफ्ट कैरियर की हमेशा ज़रूरत पड़ती है, एक एयरक्राफ्ट कैरियर से हो नहीं पा रहा था, तो हम लोगों ने एक दोबारा विक्रांत बनाया। अब आप कहेंगे सर दोबारा कैसे विक्रांत, वो तो टूट चुका था, तो समझिए कैसे विक्रांत आया। एक विक्रांत जो खत्म हो गया तो जिस तरह से अमरेंद्र बाहुबली के जगह पे महेंद्र बाहुबली आए थे, उसी तरह विक्रांत फ़र्स्ट के जगह पर विक्रांत सेकंड आया। पहला विक्रांत ब्रिटेन का बना था एचएमएस, और इसको हम लोगों ने खुद ही बनाया है, तो इसको बना लिया है। अभी इसे हम लोगों ने सी ट्रायल में भेजा है। ये तेईस बाईस लगभग बाईस हज़ार करोड़ में बनाया गया है इसे, और इसे बनने में लगभग दस साल लगा। अभी एक साल और इसका सी ट्रायल लगेगा, 2013 से 2022 के बीच में इसे बनाया गया। ये इंडिजीनियस बना है। जब कोई चीज़ उसी देश में बनता है तो उसे इंडिजीनियस कहते हैं। तो इसका लगभग 80 परसेंट पार्ट, सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट, एटी नहीं, बाहर इंडिया में ही बना है, तो इंडिजीनियस है। बाकी बहुत सी चीजें बाहर से आती हैं, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। इसमें लगभग लगभग आप समझिए कि सवा लाख हॉर्स पावर की इसकी क्षमता है, यानी एक लाख दस हज़ार घोड़ा मिलकर जितना खींचेंगे वो सोचो अकेले खींच देता है। दो हज़ार पूरा इक्कीस में इसका सी ट्रायल होगा। इसे कोची शिपयार्ड लिमिटेड ने बनाया है। कोची शिपयार्ड लिमिटेड भारत का सबसे बड़ा शिपयार्ड है, जो बड़े बड़े जहाजों को बनाता है। पहले इसे ड्राई डॉक में रखा जाता है, नीचे का पेंदी उदी बना दिया जाता है, सब कुछ हो जाता है तो इसे समुद्र में उतार दिया जाता है। समुद्र में उतारने के बाद इसके ये एविएशन कॉम्प्लेक्स, ऊपर रडार वगैरह, इस सब चीज़ के ऊपर के डेक को बनाया जाता है। शुरुआत में जब ये ड्राई डेक में रहता है तो इसमें कुछ नहीं होता है। जैसे देखिए ना, इसका ये जो कॉम्प्लेक्स था यहाँ पर एविएशन कॉम्प्लेक्स तो, तो है ही नहीं है, तो पहले नीचे का एरिया बना दिया जाता है। जब पूरा बन जाता है तो इसे बाहर में खड़ा कर दिया जाता है। देख रहे हैं यहाँ पर ये बहुत बड़का है कोची शिपयार्ड, यहाँ एक कोपचा टाइप का देख रहे हैं, इसमें ससुरा इसको घुसा देगा और इसका मेंटेनेंस करेगा। तो कोची शिपयार्ड बहुत बड़ा है, इसमें इसीलिए टाइम लगते हैं, नहीं तो छोटे मोटे जहाज़ में झमेला ही नहीं है। कोची शिपयार्ड को बड़का जहाजुआ बनाने में दिक्कत होता है, कई किलोमीटर मतलब लंबे होते हैं सब एरिया में, और छोटका छोटका को तो ससुरा टांग के उठा देता है कि चल चल जो उन्हें मछली मारना है यहाँ पर। आईएनएस विक्रांत को अभी बनाकर इसका सी ट्रायल में उतार दिया गया। इसकी लंबाई 860 फीट, 203 फीट इसकी जो विड्थ है, एक सौ चौरासी फीट इसकी ऊंचाई है। यहाँ पर एरिया लगभग 1.2.5 एकड़ में है, सोचो उतना एकड़ जगह है यहाँ पर। टॉप स्पीड इसकी बावन किलोमीटर पर आवर है, ये 15,000 किलोमीटर जा सकता है। एक सौ छियानवे ऑफिसर रख सकते हैं, ग्यारह सौ उनचास इस पे सेलर रह सकते हैं। इसके अलावा इस पे ऊपर एविएशन क्रू रहेंगे, सब हेलीकॉप्टर रहेगा, उसके पायलट इंजीनियर, जहाजें रहेंगे उसके पायलट इंजीनियर। अब ये सी ट्रायल में रहेगा एक साल तक। एक साल में इसकी हर चीजों को जांच किया जाएगा, इसका ड्राफ्ट देखा जाएगा, जितना अंदाजा किया गया था उतना ही है या नहीं है। इसका टर्निंग रेडियस देखा जाएगा, क्योंकि जहाजों को युद्धक जहाज ऐसे बहुत जल्दी टर्न कर लेना चाहिए। इसका स्पीड ब्रेक को देखा जाएगा, इसका स्पीड ट्रायल किया जाएगा और इसके पूरे एक साल तक जब ये ट्रायल चलेगा, इसका एंकर रूम, एंकर कैसे गिर रहा है, क्योंकि ये एंकर जो होते हैं सब बहुत मदद करते हैं जहाजों को रुकने में और अचानक टर्न लेने में। फुल स्पीड में जहाज जाती है, एंकर गिरा दीजिएगा तो पीछे से टर्न कर जाती है अचानक। एंकर छोटा नहीं होता है, देख रहे हैं बाबा इसी में बैठा है टकलू यहाँ पर, तो बहुत हैवी होता है, इसका इमरजेंसी ब्रेक कह सकते हैं इसमें। इसके इंजन वगैरह की जांच होगी, बहुत हैवी इंजन लगाया जाता है। इसके इंजन को पास क्या किया गया, देखिए डीजल इलेक्ट्रिक इंजन लगाया जाता है इसमें। इंजन का जो शाफ्ट जितना लंबा रहेगा उतने जल्दी जहाज पकड़ी जाएगी, क्योंकि जितना लंबा ये इंजन का ये प्रोपेलर शाफ्ट आएगा उतने ज्यादा जहाज में वाइब्रेशन आएगी। आई होप आप विक्रांत के सारे एवियोनिक्स और रडार सिस्टम को समझ गए होंगे। आपकी क्या राय है, भारत को केवल एयरक्राफ्ट कैरियर पर डिपेंड रहना चाहिए कि साथ साथ इसके पैरेलल आइलैंड पर भी डेवलप करना चाहिए, क्योंकि चाइना ने आइलैंड्स को मिलिट्री आइलैंड बना रखा है, दुबई ने तो आइलैंड पर पूरा शहर ही बसा रखा है। यूपीएससी या स्टेट पीसीएस के एग्जाम में मेंस में आप देखेंगे साइंस एंड टेक के पोर्शन में एक क्वेश्चन ऐसे जरूर रहते हैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, तो ये अभी करंट का है तो ये अक्सर पूछने की संभावना भी है। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, जय हिंद।